Hello everyone and welcome back in my YouTube channel Chempariksha. आज हम करेंगे chemical properties of alcohol and phenol को continue with reaction involving cleavage of C dash O dash H bond. इसमें हम तोड़ते हैं सी डैश ओ एच वाला बॉन्ड, यानी कि जब हम सी को ओ एच से अलग कर दें और ओ एच पार्ट को हम निकाल दें अपनी रिएक्शन से, तो इस वाले बॉन्ड की क्लीवेज आज हम करेंगे। ठीक है, इससे पहले हमने किया था cleavage including C O H, यहाँ पर से हम एच निकाल दे रहे थे, है ना, और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ओ एच पूरा पार्ट हम निकाल रहे हैं। तो देखते हैं क्या होता है इसमें। सो, पहली रिएक्शन है reaction with halogen acids. Halogen यानी कि यहाँ पर एक्स और एसिड यानी कि एच। ठीक है, तो इससे आप समझिए ये क्या है, हेलोजन एसिड है। तो हेलोजन एसिड की रिएक्शन कैसे करवाते हैं हम, देखिए जनरल रिएक्शन। जनरल रिएक्शन में हम देखेंगे कि हम किस तरह से alcohol का रिएक्शन करवाते हैं किसी भी हेलोजन एसिड से, जिससे कि क्या हो जाएगा, OH पार्ट जो है निकल जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमने लिखा है आर ओ एच यानी कि हमारा alcohol. ठीक है, alcohol का हम रिएक्शन करवाएंगे एच सी एल से, क्योंकि कोई भी हम हेलोजन ले सकते हैं, तो सी एल ले लिया हमने, एच सी एल ले लिया हमने। ठीक है, और एच सी एल का हम रिएक्शन करवाएंगे Z N C L two से, anhydrous Z N C L two, anhydrous लिखना बहुत ज़रूरी है, एनहाइड्रस Z N C L two. अब याद कीजिए ये रिएक्शन जो है आपने कहीं देखी देखी ज़रूर होगी, है ना। तो ये रिएक्शन हमने की हुई है, हमने हेलो एल्केन हेलो एरीन वाले चैप्टर में किया था। ये है ग्रूव्स प्रोसेस। ठीक है, ग्रूव्स प्रोसेस हमने वहाँ भी देखा था, वहाँ पे हमने alcohol को हेलो एल्केन बनाने के लिए ये प्रोसेस हमने वहाँ पे देखा था, वही है ये। यहाँ पर भी हमने एच सी एल गैस का यूज़ किया है और एनहाइड्रस Z N C L two की हेल्प से ये रिएक्शन हम करेंगे। तो यहाँ पर भी होगा, क्योंकि यहाँ पर हमने anhydrous Z N C L two use किया, तो हमेशा की तरह यहाँ पर भी क्या होगा, ये डीहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करेगा। तो यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकल जाएंगे और वाटर जो होगा वो निकल जाएगा बाई प्रोडक्ट की तरह, और आर सी एल जो होंगे वो आ जाएंगे यहाँ पर। तो आर सी एल जो है हमारा बन जाता है इसकी हेल्प से, और वाटर आप चाहे तो यहाँ भी लिख सकते हैं और यहाँ पर माइनस एच टू ओ भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो पहली रिएक्शन तो ये थी। अब दूसरी रिएक्शन है reaction with P C L three and P C L five, ये भी हम कर चुके हैं, जिससे जो ओ एच पार्ट है वो पूरा ही निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम फिर से लिखेंगे alcohol आर ओ एच, इसका हम रिएक्शन कराएंगे पहले पी सी एल थ्री से, पी सी एल थ्री, और इसमें हम कोई रिएजेंट नहीं डालते हैं। ठीक है, जब ये alcohol P C L three से रिएक्ट करता है तो सबसे पहला प्रोडक्ट बनता है आर और सी एल का, which is R C L alkyl chloride.
प्लस तब क्या बन जाता है, जब ये, जब हम पी सी एल थ्री से रिएक्शन कराते हैं तो हर चीज़ थ्री थ्री बनती है, मैंने आपको वहाँ पे भी बोला था। तो यहाँ पर क्या बनता है, जो ये एच है और ओ है और यहाँ पर एच ओ और सी एल जो है अभी बच गए हैं, सी एल और पी बच गए हैं, है ना। तो इन सबको मिला करके क्या बन जाता है, H three P O three. क्या बन जाता है, H three P O three. तो इसमें आपको बस क्या याद रखना है, पी तो एक ही था, बचे एच और ओ जो कि क्या है, तीन तीन होंगे, है ना। मैंने बोला था सब कुछ क्या होगा, तीन तीन होगा यहाँ पर। और यहाँ पर जो आर सी एल होता है वो भी क्या बनते हैं, तीन बनते हैं, क्योंकि यहाँ पे तीन जो होते हैं ये रिएक्ट कर जाते हैं, तो इनका टोटल मिला करके ये पूरी तीन तीन हो जाते हैं। ओके, ये समझ में आ गया आपको। अब हम देखेंगे जब हम रिएक्शन करवाएंगे सेम alcohol का with P C L five, R O H का रिएक्शन हमने करा दिया पी सी एल फाइव से, तो यहाँ पर क्या बन जाता है, यहाँ पर देखिए ध्यान से, ये जो आर है सी एल के साथ रिएक्ट करेगा और बनाएगा आर सी एल, ठीक है, आर सी एल। यहाँ पर आर सी एल बनने के बाद बच जाते हैं पी और ऑक्सीजन, और बच जाता है हमारे पास हाइड्रोजन और ये कुछ क्लोरीन हमारे पास बच जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पी और ओ और सी एल मिलके बनाते हैं अपना stable product which is P O C L three, P O C L three, ठीक है। तो तीन तो यहाँ पे यूज़ हो गए, बच गया एक सी एल और एक हाइड्रोजन बच गया। यहाँ पर आप काउंट कीजिए, एक हाइड्रोजन बच गया होगा, तो वो मिलके बनाते हैं एच सी एल, ठीक है। तो ये हमने पहले भी किया था पी सी एल थ्री और पी सी एल फाइव का, है ना। इसके बाद जो हम रिएक्शन करेंगे वो भी हमने किया था और क्वेश्चन भी किया था हमने कि ये वाली जो रिएक्शन होती है P C L three P C L five से ज़्यादा हम ज़्यादा क्यों इसे यूज़ करते हैं जब भी हमें अल्काइल हैलाइड बनाना होता है, है ना। ये हमने बार बार मैंने आपको बताया है कि थियोनाइल क्लोराइड जो है ज़्यादा इफेक्टिव क्यों है, है ना। सो यहाँ पर हम फिर से यूज़ करेंगे आर ओ एच को थियोनाइल के साथ, है ना, S O C L two, thionyl मतलब सल्फर, है ना, और क्लोराइड है सी एल टू। तो थियोनाइल क्लोराइड का जब हम रिएक्शन करवाते हैं alcohol से इन प्रेजेंस ऑफ पायरीडीन, ये नहीं बोलना है पायरीडीन, तब क्या होता है, आर और सी एल तो आर सी एल बनाते हैं, rest of the product are S O two and H C L which are both gases. और जब गैसेस हैं तो इजीली एस्केप आउट कर जाएंगी, और जब गैसेस एस्केप आउट हो जाएंगी तो बच जाएगा हमारे पास सिर्फ आर सी एल, जो कि हमें कहीं से भी सेपरेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है और बस इजीली हमें मिल जाएगा। बट इन वाले केसेस में क्या होगा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आर सी एल के साथ H three P O three बन रहा है, यहाँ पे P O P O C L three के साथ साथ एच सी एल भी बन रहा है, तो हमें इसमें सेपरेट करने में दिक्कत हो जाएगी। मगर इसमें क्या है, ये गैसेज है, आराम से इवेपोरेट हो जाएंगी और सिर्फ आर सी एल हमारे पास बच जाता है। इसीलिए हम थियोनाइल क्लोराइड से जो हम क्लोरीनेशन कराना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, है ना। ये क्वेश्चन किया था हमने।
अब नेक्स्ट है रिएक्शन विद अमोनिया। अब हम alcohol का रिएक्शन किसके साथ कराएंगे, अमोनिया के लिए करवाएंगे। और ये जो रिएक्शन है ये दोनों के लिए है, एलिफेटिक के लिए भी है और एरोमेटिक के लिए भी है, ठीक है, दोनों के लिए, aliphatic and aromatic as well. Okay, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम बारी बारी करके एन एच थ्री का रिएक्शन करवाएंगे और इससे हमें क्या मिलता है ये भी हम देखेंगे। ये नोट कर लीजिए कि एलिफेटिक और एरोमेटिक दोनों के लिए है। ओके, हम लेंगे यहाँ पर अब आर ओ एच alcohol और इसका रिएक्शन करवाएंगे अमोनिया से। Ammonia is H N H two. Ammonia को हम जो है ना एच दिखाएंगे और एच हम तब तक यूज़ करेंगे जब तक इस अमोनिया के पास हाइड्रोजन्स होंगे, ठीक है, तब तक हम इसका एच यूज़ करते रहेंगे इस रिएक्शन में, क्योंकि हम जानते हैं जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो हम एक alcohol और एक अमोनिया नहीं लेते हैं, हम अमोनिया का थोड़ा थोड़ा मिली मिली ग्राम्स में लेते हैं और उसमें भी कितने होते हैं वो एक मोल में ही कितने सारे होते हैं उसके एटम, ये आप जानते हैं, है ना। तो यहाँ पर बहुत सारे होंगे जो कि रिएक्ट करते करते ये ये प्रोडक्ट्स बना रहे होंगे, ये हम इस हिसाब से दिखा रहे हैं आपको, ठीक है। तो ये रहा हमारे पास alcohol और ये रिएक्ट कर रहा है हमारे पास अमोनिया से, ठीक है। जब ये रिएक्शन होती है तो हम इसमें डालते हैं A L two O three. A L two O three का फंक्शन क्या है ये भी आप लिख लीजिए। ये होता है डीहाइड्रेटिंग एजेंट, जैसे कि Z N C L two और एच टू एस ओ फोर होते हैं, है ना। इसका काम भी लिख लीजिए, ये भी होता है डीहाइड्रेटिंग एजेंट, यही लिख देती हूँ मैं, डीहाइड्रेटिंग एजेंट। डिहाइड्रेशन यानी कि यहाँ पर से वाटर का रिमूवल हो जाएगा और रिमूवल कराने में जो हेल्प करेगा वो होगा डिहाइड्रेटिंग एजेंट, यानी कि A L two O three. तो A L two O three यहाँ पे क्या करेगा, वाटर का रिमूवल कराएगा। तो यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकल जाएंगे और यहाँ से माइनस एच टू ओ लिख देते हैं, है ना, वाटर क्योंकि निकल गया है। अब जो बच गया है वो है आर एन एच टू, यानी कि वन डिग्री अमीन है ये, क्योंकि एक अल्काइल ग्रुप से अटैच है ये अमोनिया, से ये हो जाएगा वन डिग्री अमीन। तो पहली रिएक्शन में क्या हुआ, वन डिग्री अमीन हमारे पास बन जाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट में क्या होता है। नेक्स्ट में क्योंकि मैंने आपको बोला जब तक ये अमीन जो है इसके पास हाइड्रोजन है तब तक हम इसकी रिएक्शन alcohol से कराते जाएंगे। तो फिर से हम लेंगे alcohol आर ओ एच और इसका रिएक्शन करवा देंगे वन डिग्री अमीन से, क्योंकि अभी हमारे पास बना है वन डिग्री अमीन, है ना। तो N H R one degree है और इसका एक एच हम इसमें शो कर देंगे। ओके, अब इसका रिएक्शन फिर से हम कराएंगे A L two O three की प्रेजेंस में A L two O three की प्रेजेंस में कराएँगे और क्या हो जाएगा, वाटर का रिमूवल हो जाएगा। यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच निकल जाएगा और बच जाएगा आर एन एच आर, यानी कि इस जो ये अमोनिया ग्रुप है बीच में, जो पहला अमोनिया ग्रुप था, इससे दो अल्काइल ग्रुप्स अटैच हैं, एक और ये दूसरा, दो अल्काइल ग्रुप्स अटैच हैं, तो ये क्या हो जाएगा, टू डिग्री अमीन, ठीक है, टू डिग्री बन गया है। अब इस टू डिग्री का भी फर्दर हम रिएक्शन कराएँगे क्योंकि इसके पास अभी भी एक हाइड्रोजन हमें दिखाई दे रहा है, तो ये रिएक्शन करेगा टू डिग्री अमीन भी alcohol से, फिर से alcohol है ये आर ओ एच, फिर एच एन आर आर, ठीक है। अब यहाँ पर से भी निकल जाएगा water in presence of A L two O three, ये लिखना मत भूलिएगा, वाटर यहाँ से निकल गया। अब जो बच गया उसे हम लिख लेंगे, बच गया हमारे पास आर एन आर आर, ठीक है, ये हमारे पास बच गया है। और ये क्या है, थ्री डिग्री अमीन। अब इसके पास हाइड्रोजन नहीं है तो इतनी ही ये रिएक्शन होगी, ठीक है। यहाँ पर इनके नाम भी लिखते जाइए, यहाँ पर था ये वन डिग्री अमीन और ये है यहाँ पर टू डिग्री अमीन, तो यहाँ पर इसका नाम लिख लीजिए टू डिग्री अमीन। तो टू डिग्री का रिएक्शन करवाया तो इससे हमारे पास बन गया थ्री डिग्री अमीन। ओके, अब हम देखेंगे इसी रिएक्शन की हेल्प से, क्योंकि मैंने बोला था जो रिएक्शन है ये दोनों के लिए भी है, एलिफेटिक एरोमेटिक दोनों के लिए है, तो हम यहाँ पर एरोमेटिक के लिए भी अब यूज़ करेंगे इसका कन्वर्ट कन्वर्जन कराने में। तो देखिए हमें क्या क्या कन्वर्जन करनी है। तो कन्वर्ट करना है हमें सबसे पहले phenol को बेंजोनाइट्राइल में। तो बेंजोनाइट्राइल में कैसे करेंगे, हम जानते हैं अभी हमने alcohol लिया था, तो उसी केस में अगर हम phenol ले लें और phenol का भी हम रिएक्शन करा दें अमोनिया से, तो हम बना सकते हैं अमाइंस। यानी कि अगर हमने अमोनिया बना दिया, अमोनिया से रिएक्ट करवा दिया उसका, तो इससे क्या हो जाएगा हमारे पास, क्या बन जाएगा, देखते हैं हम क्या बनाते हैं इससे। सबसे पहले हमें बनाना था बेंजोनाइट्राइल, कैसे बनाएँगे देखिए, ये है हमारे पास phenol, ठीक है, phenol, और phenol का हम रिएक्शन करवाएँगे एच एन एच टू से, यानी कि हमारे पास जो है अमोनिया। और ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, A L two O three की प्रेजेंस में, सब लिखना है आपको, A L two O three की प्रेजेंस में क्या हो जाएगा, वाटर निकल जाएगा, वाटर तो आपको दिख ही रहा होगा। अब ये बन जाएगा हमारे पास एन एच टू यहाँ पर आ जाएगा बेंजीन के साथ, और जब बेंजीन के ऊपर एन एच टू ग्रुप होता है तो इसे हम क्या कहते हैं, एनिलीन, ठीक है, एनिलीन कहते हैं इसे। और आप इतनी बात तो जानते ही होंगे कि जैसे ही हमारे पास एनिलीन बन जाता है तो हम उससे बना सकते हैं बीडीसी, और बीडीसी से हमने कितनी सारी रिएक्शन सीखी थी, तो ये सारी रिएक्शन बनाने भी हमारे लिए उतना ही आसान हो जाएगा। तो बीडीसी बनाते हैं अब। यहाँ पे बीडीसी बनाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, N A N O two, ठीक है, एन एन ओ टू डाल दीजिए और ये रिएक्शन हो जाएगी zero to five degree Celsius, है ना। इतना आप लिख दीजिए, ये रिएक्शन फिर हो जाएगी। तो यहाँ पर हम डालेंगे फिर से, अब ये बन जाएगा क्योंकि एन एन ओ टू हमने डाल दिया इसमें, तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा, P D C N two positive C L negative which is B D C, ठीक है, बी डी सी बन जाएगा। अब बी डी सी बन जाएगा तो हम इससे क्या क्या रिएक्शन कर सकते हैं ये तो आप जानते ही हैं। हमें बनाना था सबसे पहले में बेंजोनाइट्राइल, यानी कि बेंजीन के ऊपर nitrile group which is C N group, है ना, ये होता है बेंजोनाइट्राइल, ये हमें बनाना था, तो हम ये बना सकते हैं, है ना। तो बी डी सी से हमने बनाया था, कैसे बनाएंगे हम, बी डी सी से हम इसमें डाल देंगे सी यू सी एन, यानी कि कॉपर नाइट्राइड हम इसमें डाल देंगे और इससे क्या हो जाएगा, हमारे पास जो बेंजीन है इसके ऊपर लग जाएगा साइनाइड ग्रुप और ये बन जाएगा बेंजोनाइट्राइल जो कि हमें बनाना था। इजी है, बस हमें क्या करना है, सभी में एक चीज़ कॉमन करनी है which is B D C का फॉर्मेशन करना है हमें phenol से। phenol से हमें पहले एनिलीन बनाना है, एनिलीन के बाद बी डी सी और बी डी सी के बाद जो हमें प्रोडक्ट बनाना है हम वो बना सकते हैं, है ना। तो अब देखिए, अब बी डी सी से मैं डायरेक्टली बता दूंगी, इतना प्रोसेस हमें आपको, आपको इतना प्रोसेस जो है ना phenol से एनिलीन, एनिलीन से बी डी सी, ये आपको खुद करना है, तभी आप प्रैक्टिस में आएंगे, है ना। जब आप इतना प्रैक्टिस, इतना खुद प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बाकी की चीज़ें तो आसानी हो जाएंगी आपके लिए। अब हमें नेक्स्ट बनाना था बेंजोइक एसिड, ठीक है। बेंजोइक एसिड बनाने के लिए हम क्या करेंगे, याद कीजिए कभी भी हमें सी ओ ओ एच ग्रुप लाना है, यानी कि हमें बेंजोइक एसिड लाना है, तो हम क्या करते थे, साइनाइड ग्रुप के बनते ही इसमें बस एक और ग्रुप एज इट इज़, इसमें एक और चीज़ एड ऑन हो जाएगी, एक और स्टेप, ठीक है। तो उसके बाद बन जाएगा हमारे पास बेंजोइक एसिड। याद कीजिए हमने करवाया था कंप्लीट हाइड्रोलिसिस। अगर साइनाइड ग्रुप में हम कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करते हैं तो बन जाता है हमारे पास, क्या बनता है हमारे पास, बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर हम पार्शियल हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो हमारे पास बन जाता है वहाँ पर C O N H two group which is amide group. अगर हम उसका कंप्लीट रिडक्शन कराते हैं तो वो बन जाता है अमाइन ग्रुप, है ना, वन डिग्री अमीन बन जाता है उससे। तो यही यहाँ पर हम कर रहे हैं। यहाँ पर बेंजोनाइट्राइल है हमारे पास, सी एन ग्रुप है, और सी एन ग्रुप में अगर हमने करा दिया कंप्लीट हाइड्रोलिसिस तो इससे क्या होगा, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कराते ही यहाँ पर कौन सा ग्रुप आ जाएगा, सी ओ ओ एच ग्रुप आ जाएगा। और कंप्लीट हाइड्रोलिसिस के लिए हम क्या कराते हैं, डाइल्यूट, डाइल्यूट यूज़ करते हैं, है ना, dilute H C L, dilute H C L use करते हैं। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये जो साइनाइड ग्रुप है इसमें लग जाएगा सी ओ ओ एच, ओके। तो ये साइनाइड ग्रुप का हो गया complete hydrolysis in presence of dilute H C L, okay. इतना समझ में आ गया आपको।
तो अब हम बनाएंगे बेंजाइल alcohol. बेंजोइक एसिड बन गया, अब बनाएंगे हम बेंजाइल alcohol. तो बेंजाइल alcohol कैसे बनाएंगे चलो देखते हैं। यहाँ पर भी हम सेम प्रोसेस करेंगे, इतना प्रोसेस जो होगा सभी का सेम रहेगा, है ना। कैसे होगा, phenol से हम बनाएंगे, फिर से आपको दिखा देती हूँ जिससे कि आपको रिवाइज भी हो जाए साथ के साथ। phenol में हम डालेंगे फिर से एन एच थ्री यानी कि एच एन एच टू, है ना, इस तरह दिखाएंगे हम A L two O three की प्रेजेंस में। A L two O three की प्रेजेंस में क्या होता है, एच और ओ एच मिलके बनाते हैं वाटर, और वाटर निकल जाता है और क्या बन जाता है हमारे पास यहाँ पर बेंजीन के ऊपर N H two group which is aniline, है ना, एनिलीन बन जाता है। एनिलीन के बनते ही हम इसमें क्या कराते हैं, बी डी सी बनाते हैं। बी डी सी कैसे बनाएंगे, इसमें हम डाल देंगे एन ए एन ओ टू और, अ, डाइल्यूट एच सी एल भी डालते हैं इसमें, है ना। डाइल्यूट एच सी एल के साथ साथ, अ, zero to five degree Celsius का टेम्परेचर हम इसे प्रोवाइड कराते हैं, जिससे कि ये क्या बन जाता है, B D C which is N two positive C L negative benzene diazonium chloride बन जाता है। और जैसे ही बी डी सी बन जाएगा तो हमारे पास इतनी सारी रिएक्शन है कि हम वो वो चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। अभी तो हमें बनाना था बेंजाइल alcohol, यानी कि हमें चाहिए बेंजीन के ऊपर C H two O H group, ठीक है। यानी कि हमें सी तो है हमारे पास, अगर बेंजीन के ऊपर अगर हमारे पास सी आ जाए तो हम उसका बस हमें क्या कराना है, वहाँ पे ओ एच ग्रुप लाना है, उसे alcohol बनाना है, ठीक है। चलिए इसे बनाते हैं फिर। यहाँ पर हमारे पास बी डी सी और बी डी सी का हम करवाएंगे फिर से, क्योंकि हमें पहले तो हमें यहाँ पर सी ग्रुप चाहिए, तो सी ग्रुप के लिए हम इसमें डाल देंगे C U C N, C U C N, C U C N डालते ही यहाँ पे बन जाएगा बेंजोनाइट्राइल, सी एन ग्रुप यहाँ पे आ जाएगा। और बेंजोनाइट्राइल के बनते ही हम क्या करेंगे इसमें, यहाँ पे क्योंकि हमें चाहिए C H two O H group, O H part चाहिए हमें, है ना। तो यहाँ पर वैसे तो दो तरीके हैं इसे बनाने के, ठीक है। तो पहला तरीका तो ये है कि पहले तो हम बनाएंगे सी you C N डाल करके, यहाँ पर हम बनाएंगे साइनाइड, साइनाइड से हम बना-, बनाएंगे इसे बेंजोइक एसिड, ठीक है। कंप्लीट, यहाँ पर हम क्या करा देंगे, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस। वैसे तो आप ये सारे क्वेश्चंस खुद कर सकते हैं, है ना, ट्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है वैसे तो, है ना, ये आपसे हो सकते हैं अगर आप ट्राई करेंगे तो। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस जब हम करवाते हैं डाइल्यूट एच सी एल डाल के, तो हमेशा हमारे पास बेंजोइक एसिड बनता है, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड एड ऑन हो जाता है उसमें, है ना। एक बात हमने पढ़ी थी यहाँ पे चैप्टर के शुरू में कि अगर हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड आ जाए और उसका हम करवा दें रिडक्शन, ठीक है। रिडक्शन हम कैसे कराते हैं, रिडक्शन के लिए हमने यूज़ किया था L I L H four, है ना। L I L H four use करते ही रिडक्शन हो जाता है और इसे दो हाइड्रोजन प्रोवाइड करा देते हैं, है ना, ऐसा कुछ होता है, हमने पढ़ा हुआ था। और जब रिडक्शन होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का तो हमेशा क्या बनता है, alcohol, है ना। ये बात भी हमने पढ़ी थी कि जब भी कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन होगा तो हमेशा बनेगा alcohol, यहाँ पे C H two O H बन जाएगा, ठीक है।
इसका एक और मेथड है, जब अगर हमने phenol को सेम मेथड से अगर हमने बीडीसी बना दिया, ठीक है, phenol को हमने एन एच थ्री से रिएक्ट करवाया A L two O three की प्रेजेंस में, वाटर निकाल दिया हमने, ठीक है, इतना किया, फिर एन एच टू भी बनाया हमने, एनिलीन बनाया, और उसके बाद हमने उसे बी डी सी बनाया एन एन ओ टू और एच सी एल डाल के in zero to five degree Celsius, ठीक है, बी डी सी बना दिया। इतना प्रोसेस सेम रहेगा, ठीक है, बेंजाइल alcohol बनाने के लिए आप क्या करेंगे इसके बाद वाले प्रोसेस में, वैसे वो लॉन्ग है मगर फिर भी आपको पता होना चाहिए कि इसके मल्टीपल रास्ते भी हैं, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप करवा देंगे इसका, इसको हम बना देंगे बेंजीन, ठीक है। बेंजीन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, बीडीसी में हम डाल देते हैं एच थ्री पी ओ टू और एच थ्री पी ओ थ्री, इनमें से कोई भी एच थ्री पी ओ टू और एच थ्री पी ओ थ्री, इनमें इनमें से कोई भी आप डाल दीजिए तो ये क्या बन जाता है, बेंजीन बन जाता है। और बेंजीन के बाद आपको पता है कि अगर हमने बेंजीन में फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन करवा दिया, यानी कि एल्काइल ग्रुप का सी एच थ्री सी एल हमने ले लिया, जैसे कि मिथाइल क्लोराइड ले लिया, और इसमें हम डाल डाल देंगे अगर एनहाइड्रस A L C L three, है ना, A L C L three के डालते ही ये क्या हो जाएगा, बन जाएगा हमारे पास सी एच थ्री ग्रुप जो होगा ये आ जाएगा बेंजीन में, और ये बन जाएगा यहाँ पर टॉलवीन। और टॉलवीन के बनते ही हम क्या करवाएंगे, इसका इसका हम रिएक्शन करवा देंगे। सबसे पहले तो इसका हम क्लोरीनेशन करवाएंगे, है ना, ताकि यहाँ पर जैसे ही क्लोरीनेशन करवाएं हम तो उसके बाद यहाँ पर हम क्या ऐड कर सकें, OH पार्ट यहाँ पे ऐड कर सकें, ठीक है। तो हम डाल देंगे यहाँ पर अब क्लोरीन। क्लोरीन डालने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे हैलोजन, यहाँ पर हमें क्योंकि सी एच थ्री में यहाँ पर हैलोजन डालना है ना कि बेंजीन रिंग में, तो यहाँ पे क्लोरीनेशन एच न्यू की प्रेजेंस में होगा, और यहाँ बन जाएगा ये सी एच थ्री सी एल, है ना। अब नेक्स्ट स्टेप में होगा यहाँ पर एक्वस के ओ एच, इसे डालते ही क्या हो जाता है, हमेशा बन जाता है हमारे पास बेंजीन रिंग के ऊपर O H C H three के साथ ओ एच पार्ट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बन गया हमारे पास सी एच थ्री के साथ साथ ओ एच, ठीक है। तो ये हमारा बेंजील बेंजाइल alcohol इस तरह से भी बन सकता है, ठीक है। अब हमें बनाना है आइडोबेंजीन और फ्लोरोबेंजीन, तो ये भी हम कर सकते हैं इजीली, है ना। चलिए इसे करते हैं फिर। यहाँ पर सेम हमें इतना तो एज इट इज़ सब में लिखना है, बस बीडीसी के बाद अगर हमें आयोडी आइडोबेंजीन बनाना है तो हम यहाँ पर क्या डालेंगे, के आई, और के आई के डालते ही यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर आयोडीन ग्रुप आ जाएगा और ये बन जाएगा आइडोबेंजीन, है ना। ये हो गया हमारे पास आइडोबेंजीन। अगर हमें फ्लोरोबेंजीन बनाना होगा तो हम सेम क्या करेंगे, इसी बीडीसी में हम डाल देंगे एच बी एफ फोर। ये हम सब कर चुके हैं पहले, जिसने नहीं देखा है वीडियो वो डाइजोनियम सॉल्ट वाली वीडियो देख सकता है, उसमें उसमें अच्छे से क्लियर किया गया है कि हम बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड से कितनी सारी चीज़ें बना सकते हैं। तो एच बी एफ फोर डालते ही क्या होता है, यहाँ पर जो ये बेंजीन है, इसके ऊपर कौन सा ग्रुप आ जाएगा? फ्लोरीन ग्रुप आ जाएगा और इसे हम कौन सी रिएक्शन कहते हैं? बॉल्शीमैन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है? ये हमने रिएक्शन पहले भी किया हुआ है, ठीक है? अब देखेंगे हम next reaction with zinc dust. ये वाली रिएक्शन तो बहुत ज़्यादा मेन है, तो ये बार बार आएगी, आप आपसे बार बार पूछी जाएगी वाली रिएक्शन, तो आपको आनी चाहिए, है ना? तो रिएक्शन विथ जिंक डस्ट में हमें क्या करना है, यहाँ पर phenol का रिएक्शन हमें कराना होता है जिंक डस्ट से। अगर हमने कभी भी phenol है हमारे पास और उसमें हम डालते हैं जिंक का डस्ट, ठीक है, तो क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर जिंक डस्ट डालने के बाद हम इसे हीट भी करते हैं और हीट करने के बाद क्या होता है, ये जो ऑक्सीजन होता है Zn के साथ मिलके बनाता है ZnO, और यहाँ पे जो H होता है एज इट इज़ बेंजीन पे लग जाता है, है ना। तो बेंजीन पे लग जाएगा तो ये क्या बच जाएगा, सिर्फ बेंजीन बच जाएगा, जो कि उस वाले कार्बन जो यहाँ पे ये वाला कार्बन है इसके पास एक हाइड्रोजन होना चाहिए, वो वाले का रोल प्ले करेगा। तो यहाँ पर अगर हमें phenol को बेंजीन बनाना है डायरेक्टली बिना बीडीसी बनाए, तो हम क्या कर सकते हैं, उसे जिंक डस्ट डाल सकते हैं, ZnO यहाँ से बाई प्रोडक्ट निकल जाएगा और बेंजीन यहाँ पर बन जाएगा, है ना। तो इससे हमारे बहुत सारी कन्वर्जन्स में हमें हेल्प मिलेगी। तो ठीक है, कन्वर्जन्स देख लेते हैं फिर से। क्लोरोबेंजीन को हमें, अगर हमें phenol को क्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट करना है, कैसे करेंगे? सिंपल है। सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, उसे phenol से क्लोरोबेंजीन बनाने के लिए बेंजीन बनाएंगे, जिसके लिए हम डालते हैं जिंक डस्ट। ठीक है, जिंक डस्ट डाल दिया हमने, और जिंक डस्ट डालने से क्या हो जाएगा, ये जो बेंजीन में आपको दिखाई दे रहा है ओ, ये Zn के साथ रिएक्ट करेगा और बना देगा ZnO माइनस, है ना। और ये हम इसको हीट अप करते हैं और यहाँ पर आप लिख दीजिएगा फिर बेंजीन। ठीक है, इतना बन गया। अब हमें क्लोरोबेंजीन डालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जब हम बेंजीन में क्लोरीन को ऐड ऑन करते हैं तो हमें हेलोजन कैरियर इसमें डालना पड़ेगा। हेलोजन कैरियर क्या होता है, हमारे पास बहुत सारे हैं, F E B F three है, anhydrous A L C L three है, F E C L three है, आप कोई सा भी डाल सकते हैं यहाँ पर, सारे के एक ही इफेक्ट होगा, हेलोजन को बेंजीन तक ले जाना। तो anhydrous A L C L three क्या हो जाएगा, इसमें डाल दिया जाएगा और यहाँ पर क्लोरोबेंजीन बन के तैयार। इजी था। तो ऐसे ही आप बहुत सी रिएक्शन आप कर सकते हैं। जैसे ही आपके पास बेंजीन बन जाता है तो आप बहुत सी चीज़ें इसमें डालकर आप इसे बना सकते हैं। उसी तरह अगर एक और रिएक्शन देखें तो हमें टोलवीन बनाना हो, एसिटोफिनोन बनाना हो, नाइट्रोबेंजीन बनाना हो, बेंजीन सल्फोनिक एसिड या फिर ब्रोमोबेंजीन कोई भी हमें बनाना हो तो हम इजीली बना सकते हैं, है ना। सेम प्रोसेस हमें बार बार करते जाना है और ये बनाते जाना है। ठीक है, तो हम टोलवीन से स्टार्ट करते हैं।
तो टॉलवीन बनाने के लिए यानी कि हमें बेंजीन के ऊपर चाहिए सी एच थ्री ग्रुप। तो इसे बनाने के लिए भी सेम हम प्रोसीजर अपनाएंगे। phenol में जिंक डस्ट बनाएंगे और जेड एन ओ माइनस करके हमारे पास बेंजीन बच जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास बन गया है बेंजीन। अगर हमें चाहिए बेंजीन के ऊपर सी एच थ्री ग्रुप, तो हमने अभी अभी किया था रिएक्शन, है ना, अभी अभी हमने किया था रिएक्शन, क्या किया था हमने, फ्रिडल क्राफ्ट अल्काइलेशन, यानी कि C H three C C L, और इसे हम डालते हैं anhydrous A L C L three की प्रेजेंस में, है ना। तभी ये जो सी एच थ्री वाला पार्ट है, पॉजिटिव पार्ट जो है यहाँ पर जाएगा किस पे, बेंजीन पे जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम बना देंगे इसको सी एच थ्री बेंजीन के ऊपर, यानी कि हमारे पास बन गया ये टॉलवीन, इजी था। अब इसी तरह अगर हमें और भी चीज़ें बनानी हैं, जैसे कि एसिटोफिनोन बनाना है, तो हमें कैसे बनाएंगे इसे एसिटोफिनोन, यहाँ पर भी हम सेम प्रोसीजर अपनाएंगे। जिस तरह हमने डाला था फ्रिडल क्राफ्ट अल्काइलेशन में अल्काइल हैलाइड, उसी तरह हम डाल देंगे यहाँ पर एसिटाइल हैलाइड, है ना। यानी कि एसिटाइल ग्रुप डालने से हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पर एसिटाइलिक ग्रुप मिल जाएगा बेंजीन में। तो हम यहाँ पे फ्रिडल क्राफ्ट एसिटाइलेशन करवा देंगे। एसिटाइल ग्रुप क्या होता है, C H three C double bond O single bond C L, ठीक है। तो इसमें से अगर ये वाला पार्ट हम, हमें चाहिए बेंजीन के ऊपर, तो हम इसमें एसिटाइल क्लोराइड डाल देंगे, और एसिटाइल क्लोराइड डालने से क्या हो जाएगा, anhydrous A L C L three की प्रेजेंस में, ठीक है, ये नहीं भूलना है, A L C L three डाल देंगे तो ये हमारे पास जो बेंजीन है इसके ऊपर आ जाएगा ये वाला पार्ट, यानी कि C double bond O single bond C H three acetophenone, ठीक है। इसी को तो बोलते हैं एसिटोफिनोन, यानी कि फिनाइल ग्रुप के ऊपर हमारे पास कौन सा ग्रुप होगा, एसिड, एसिटो यानी कि यहाँ पर कीटोनिक ग्रुप होगा, किसके ऊपर, बेंजीन के ऊपर, इसी को बोलते हैं हम एसिटोफेनोन, ठीक है। अब हमें बनाना था नेक्स्ट विच इज नाइट्रोबेंजीन। तो नाइट्रोबेंजीन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सिंपल वही तरीका है, हमें बेंजीन बनाना है। बेंजीन से हम कौन से एसिड डालेंगे, नाइट्रिक एसिड डालेंगे, ठीक है। तो नाइट्रिक एसिड डालते हैं, देखिए कैसे बनेगा ये। यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, phenol लेंगे, phenol है यानी कि बेंजीन के ऊपर ओ एच, जिंक डस्ट डालेंगे। जिंक डस्ट डालने से क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास हीटअप भी करते हैं हम और जेड एन ओ निकलता है। जिंक डस्ट डालने से क्या होता है, यहाँ पे हमारे पास बेंजीन बन जाता है। अब इतना बेंजीन बनने के बाद बस एक ही प्रोसेस करना होता है, वो होता है हमें यहाँ पर हमें डालना होता है नाइट्रिक एसिड, यानी कि कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, यानी कि कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री, ठीक है। और ये डालते ही क्या होता है, जो हमें एन ओ टू है, नाइट्रो ग्रुप मिल जाता है, है ना। ये हम किसके साथ डालते हैं, एच टू एस ओ फोर के साथ डालते हैं, वो भी कंसनट्रेटेड होता है, दोनों ही कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर होता है।
और इससे क्या होता है, इसमें से जो NO2 पार्ट होता है वो हमारे बेंजीन के ऊपर लग जाता है, जो कि हमें चाहिए, और ये बन जाता है नाइट्रो बेंजीन। इजी है, है ना। अब हमें नेक्स्ट बनाना था बेंजीन सल्फोनिक एसिड। तो बेंजीन सल्फोनिक एसिड के लिए भी हम सेम चीज़ करते हैं, बस हमें क्या डालना होता है यहाँ पर, कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर अकेले, है ना। वहाँ पर हमने कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाला था, याद कीजिए जब हम कर रहे थे। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर सल्फोनिक एसिड यानी कि एस ओ थ्री एच यहाँ पर आ जाता है, यानी कि बेंजीन सल्फोनिक एसिड ये बन जाता है। इजी है, है ना। बेंजोन, बेंजीन सल्फोनिक एसिड बनाना, बस आपको क्या करना है, कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाल देना है बेंजीन में, और ये बन गया आपके पास बेंजीन सल्फोनिक एसिड। अगर आपको ब्रोमोबेंजीन बनाना है तब आप क्या करेंगे, तब आपको सिंपल एक हैलोजन कैरियर डालना है, which is bromine, which is bromine के साथ हम डालते हैं F E B R three डाल दीजिए, F E C L three डाल दीजिए, सबका काम एक ही है, हैलोजन को बेंजीन में लेके जाना और बनाना उसे ब्रोमोबेंजीन, ठीक है। ब्रोमोबेंजीन हमने बना दिया यहाँ पर। अब कोई भी अगर आपको आता है तो हम इसी तरह से बेंजीन से करवा सकते हैं उसकी रिएक्शन और ये बना सकते हैं। इतना सिंपल था, है ना। सो आज के लिए हम इतना ही करेंगे। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।